हाँ, माना हम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस यानी GUI वाले टूल्स काफ़ी कम यूज़ करते हैं, बट ऐसा नहीं है कि वो सारे ही खराब है। कई सारे काफ़ी अमेजिंग टूल्स हैं। नो डाउट आज इसी पे हम डिस्कस करने वाले हैं। आपके साथ साथ बाकी लोग भी ये चीज़ सीखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के देखते हैं वो GUI tools जो कि आपको साइबर सिक्योरिटी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे एंड एफिशिएंटली वर्क भी करते हैं। तो बिना किसी देरी के hello everyone, welcome back to WsCube cyber security. This is Ankur Joshi signing in. चलिए बिना किसी देरी के हमारे सिस्टम पे चलते हैं एंड आ चुके हैं हम हमारे सिस्टम पे। यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले टूल की। सबसे पहला टूल यूमिट। अब ये सारे टूल्स आप apt install command से या गिटहब से गिट क्लोन करके यूज कर सकते हैं। कई सारे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में प्री इंस्टॉल्ड आते हैं। तो यहाँ इंस्टॉलेशन की बात हम आज की वीडियो में नहीं कर रहे हैं, इनको एक्सप्लोर करेंगे। तो सबसे पहला है यूमिट। तो मैं आपको यूमिट एक्सप्लोर करके बताता हूँ। अब ये देखिए, ये कह रहा है आपको नॉन रूट यूजर सही से रन नहीं कर सकते, यानी यहाँ पर रूट के साथ अगर यूमिट लिखता हूँ टर्मिनल पे तो ज्यादा बेटर काम करेगा। अब ये GUI based network scanning tool है, तो यहाँ पर इसको एक बार के लिए फुल स्क्रीन करते हैं। यहाँ टारगेट में एक बार W S cube tech dot com लिख देता हूँ। आपको हमेशा परमिशन के साथ ही स्कैनिंग करनी है, ये चीज़ ध्यान रखना। जिसके ऊपर परमिशन नहीं है उस पर स्कैनिंग बिना परमिशन के मत करना। यहाँ पर आपको किस तरह का स्कैन करना है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, क्विक स्कैन वगैरह वगैरह, इतने सारे स्कैन हैं, आप जो भी चाहेंगे सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ मल्टीपल स्कैन्स आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर रेगुलर स्कैन है, क्विक ट्रेस रूट स्कैन है, है ना, फुल स्कैन भी है, बट मैं अभी के लिए क्विक स्कैन को सेलेक्ट करूंगा एंड सिंपली यहाँ स्कैन को स्टार्ट कर दूंगा। ये स्कैनिंग स्टार्ट कर देगा। यहाँ पे आउटपुट दिखा रहा है, पोर्ट्स एंड होस्ट यहाँ पर ज़्यादा सही से दिखाएगा। ये देखिए, इसको दो पोर्ट्स ओपन मिली है। होस्ट के बारे में डिटेल्स अच्छे से या ग्राफिकली बताएगा। स्कैन की डिटेल्स क्या रही है ना, यूमिट ने कैसे इस पे कनेक्ट किया, इसकी टोपोलॉजी दिखा दी आपको, एनमैप का प्रॉपर आउटपुट ऐसा दिखा दिया, राइट। यहाँ आपको इजीली आउटपुट मिल गया। सर्विसेज पे क्लिक करेंगे, कौन सी सर्विसेज है, क्या काम कर रही है, सारी डिटेल है। अब क्विक स्कैन करा इसलिए ये ज़्यादा डिटेल में नहीं गया, बट अगर आप स्कैन टाइप चेंज करते हैं, एडवांस या फुल करते हैं, तो यहाँ पर आपको आउटपुट देखने को मिलेगा। तो ग्राफिकल था, नेटवर्क स्कैनिंग का काम इसने आसानी से सिखा दिया। बट साथ ही साथ यहाँ पर आप अगर फुल स्कैन करते हो तो देखिए यहाँ पर आपको एनमैप के कुछ फंक्शंस मिल जा रहे हैं। तो इससे आप कुछ फंक्शंस को सीख भी सकते हैं कि हमें ये स्कैन करना है, ये कर सकते हैं। अब यहाँ डोमेन की जगह आप आईपी भी लिख सकते हैं, आईपी ज़्यादा बेटर वर्क करेगी और ज़्यादा टारगेट अच्छे से स्पेसिफाई होगा, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। ये आ गया हमारा यूमिट। अब ये हो सकता है कई लोगों ने सुना हो इसके बारे में, कई लोगों ने नहीं सुना हो। मैं इसको क्लोज एनीवेज करूंगा, सेव नहीं करूंगा अभी के डेटा को। तो ये था हमारा सबसे पहला टूल यूमिट। अब दूसरा जो टूल है वो काफी ज्यादा फेमस और काफी ज्यादा पॉपुलर है वेब फील्ड में। अब आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस टूल के बारे में बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बर्प सूट के बारे में। तो यहाँ पर मैं बर्प सूट को ऑन करता हूँ एंड यहाँ पर ये मुझसे पासवर्ड मांग रहा है, मैं इसको पासवर्ड भेज देता हूँ एंड एंटर करते हैं। यहाँ पे बर्प सूट प्रोफेशनल स्टार्ट हो चुका है।
सिंपली ये लोड हो रहा है, इसको मैं समझाता हूँ आपको। टेम्परेरी फाइल जनरेट करते हैं एंड जनरली स्टार्ट करते हैं इसे एंड वेट करते हैं इसके ओपन होने का। अब नए वाले वर्जन्स में इन्होंने डार्क थीम का ऑप्शन भी दे रखा है, तो मैंने डार्क थीम इनेबल कर रखी है, आप भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब कम्युनिटी वर्जन्स में भी ये मिलते हैं फीचर्स कई सारे। अब मेजर काम क्या है इसका, यहाँ पर आप न्यू स्कैन ऐड कर सकते हैं जिस पे भी आपको स्कैन करना है, वेब पे या एपीआई, दोनों स्कैनिंग अब इन्होंने डिफरेंट कर दी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा इनका फीचर। अब टारगेट से आप यहाँ टारगेट सेलेक्ट कर सकते हैं। डैशबोर्ड में मेन आपका टारगेट आएगा कि जैसे मान लेते हैं मैं यहाँ न्यू स्कैन सेलेक्ट करता हूँ, वेब ऐप करता हूँ एंड यहाँ पर मैं क्रॉल ही करूँगा, यूआरएल क्रॉल एंड ऑडिट ज़्यादा बेटर रहता है। यहाँ पर आपका जो यूआरएल है आपको उसे देना होता है जिसमें आप टेस्टिंग करें। स्टिल आपको मैं वापस बता दूँ, ध्यान रखना आपको बिना परमिशन के ये नहीं करना है। यहाँ पर मैं लाइट वेट फास्ट, तो मैं यहाँ लाइट वेट ही करूँगा ताकि ये फटाफट आउटपुट ला के दिखाए हमें। एंड ये स्कैनिंग करा है, देखिए क्रॉलिंग एंड ऑडिटिंग, यहाँ पे लॉग्स बताता रहेगा क्या कर रहा है क्या कुछ। ऑडिट के आइटम्स यहाँ मिलेंगे, इश्यूज यहाँ आएंगे, इवेंट के लॉग्स मिलेंगे, लॉगर यहाँ पर वर्क कर रहा है, ऑडिटिंग के लॉग्स और लाइव क्रॉल का व्यू यहाँ पर मिलेगा। समरी, अब ऑडिटिंग में भी आपको यहाँ दिख जाएगी चीजें। अब क्विक करा है तो थोड़ा लाइट वेट है अभी भी। Pause task due to could not connect to any seats. अब यहाँ ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमने इसको ब्राउजर से कनेक्ट नहीं करा। आप इसे ब्राउजर से कनेक्ट करेंगे तब ये प्ले कर पाएंगे। अभी यहाँ मैंने वापस इसे प्ले कर दिया है यहाँ पर इसके इनबिल्ट ब्राउजर को यूज करके, तो ये ऑडिटिंग कर रहा है। देखिए यहाँ पर इसने अभी तक इतनी रिक्वेस्ट भेज दी है, ऐसे यूज करा जा सकता है। टारगेट देखिए इसको क्या क्या डिटेल्स मिली है। प्रॉक्सी के अंदर डेटा आप इंटरसेप्ट कर सकते हैं, आपको आइडिया है। इंट्रूडर अटैकिंग में यूज होता है। रिपीटर आपकी रिक्वेस्ट को रिपीट करने के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक रिक्वेस्ट को यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ एंड करता हूँ send to intruder and send to repeater, दोनों ही चीज़ें बताता हूँ। इंट्रूडर में यहाँ पर आप टारगेट सेलेक्ट करके अटैकिंग कर सकते हैं, रिपीटर पे चीज़ें कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इतने शॉर्ट में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि चैनल पे इस पे प्रॉपर डिटेल्ड प्लेलिस्ट है। आपको सिंपली चैनल पे जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में बर्पसूट सर्च कर लेना है। हमने डिटेल्ड बर्पसूट पे वीडियोस बनाई है इन सभी सेक्शंस पे, वो आपको बर्पसूट को सीखने में बहुत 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 ज़्यादा हेल्प करेगी। तो यहाँ पर तो सिर्फ ओवरव्यू अपन डिस्कस करें क्योंकि इस टूल के बारे में हम जान रहे हैं, लेकिन उस प्लेलिस्ट में आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएगी एंड डिटेल में हमने डिस्कस किया है। तो मैं आपको रिकमेंड जरूर करूंगा ये वीडियो कंप्लीट होने के बाद वो प्लेलिस्ट जरूर चेक करना अगर आप बर्पसूट को अच्छे से जानना चाहते हो तो। अब ये जो बर्पसूट है ये ग्राफिकली बहुत अच्छा है एंड फीचर लोडेड भी बहुत है, यानी complete feature loaded tool web application testing के लिए मैं रिकमेंड बर्पसूट को ही करूंगा। और आपने देखा होगा कई सारे प्रोफेशनल्स इसे काफ़ी अच्छे से यूज़ करते हैं, नो डाउट, क्योंकि ये काफ़ी स्टेबल है, ये काफ़ी फीचर लोडेड है एंड ये काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव है हमारे कई सारे टास्क में, तो हमें बहुत हेल्प मिल जाती है इस टूल की मदद से। नेक्स्ट आता है ऐसा ही हमारा ज़ैप प्रॉक्सी।
ज़ेप्रॉक्सी आप सेलेक्ट करेंगे, एंटर करते हैं, लोड हो रहा है। ये भी ऑटोमेटेड स्कैनर है वेबसाइट्स के लिए, ये डिवाइसेस पे भी कर सकता है, सर्वर्स पे भी स्कैनिंग कर सकता है, लेकिन फोकस ये वेब ऐप्स के लिए। तो ये भी ऐसा ही काम करता है। एक बार ये लोड होता है तो आपको मैं इसको बेसिक फंक्शनैलिटी समझाता हूँ। मैं यहाँ पर अभी के लिए तो इसे नो करूँगा, मुझे कुछ भी सेव नहीं करना है इसलिए। एंड इसे फुल स्क्रीन में ओपन करता है। ऑटोमेटेड स्कैन ये आपको प्रेफर करता है। यहाँ पर आप चाहें तो अपडेट ऑल कर सकते हैं, ये सारे प्लगइन्स को अपडेट कर देगा, सारे प्लगइन्स अपडेट हो जाएंगे। देखिए आप यहाँ देख रहे हैं अपडेट कितने परसेंट हो चुके हैं। एंड जैसे ये हंड्रेड परसेंट सारे अपडेट हो जाएंगे, ये आपको लोड करके दे देगा सारी चीज़ें। तो ऑलमोस्ट ये दो चीज़ें ही बाकी है, एंड अब तो एक ही चीज़ बाकी है, राइट, दो एक और, ठीक है, ये हो गए हैं सभी। एंड ये सारे इंस्टॉल होना शुरू हो चुके हैं। आप देख रहे होंगे काफ़ी पेजेस रिफ्रेश हो रहे हैं, है ना। ओके करते हैं एंड रीस्टार्ट करने की ये बोल रहा है, तो श्योर हम रीस्टार्ट करेंगे। इसने रिकमेंडेड करा है रीस्टार्ट करना, तो हम उसे रीस्टार्ट ज़रूर करेंगे, बट एक बार ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाए उसके बाद, राइट, ठीक है। अपडेट ऑल करने से हमारा काम हो गया। ये रीस्टार्ट मांग रहे हैं तो हम इसे क्लोज करेंगे, इसे बंद करेंगे। एक बार ये शट डाउन होगा, हम इसे फिर वापस से स्टार्ट करेंगे। अब अपडेट्स के अंदर ये चीज़ें आ जाती है, तो आप ज़ेप्रॉक्सी लिख के वापस एंटर करेंगे, ज़ेप्रॉक्सी फिर से स्टार्ट हो जाएगा एंड इस बार सारी चीज़ें अपडेट होके। तो अब देखते हैं ये कैसे कैसे हमारी हेल्प करता है। तो देखिए यहाँ पर ये ऑन हो चुका है, मैं नो करके ही स्टार्ट करूंगा। ऑटोमेटेड स्कैन में आप टेस्टिंग वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो। अब मैं यहाँ पर मेन वेबसाइट की जगह एक टेस्टिंग वेबसाइट यूज़ कर लेता हूँ, टेस्ट पीएचपी, ताकि आपको मैं समझा सकूँ कैसे ये वर्क करता है। टेस्ट पीएचपी पे गए, आपको सिंपली बस यहाँ पर इसका यूआरएल को कॉपी करना है, यहाँ पर यूआरएल पेस्ट करना है एंड अटैक कर लेना है। अब ये सारी चीज़ें स्कैन करेगा, आपके लिए अलर्ट्स में डेटा ला के देगा कि क्या क्या बग्स मिले हैं, सारी डिटेल्स आपको ये ला के दे देगा। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है। हाँ, अभी के लिए मैं इसको बंद कर रहा हूँ। यहाँ पर इसके स्टैंडर्ड मोड है, प्रोटेक्टेड मोड है, अटैक मोड है, ये कुछ मोड्स हैं जो आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं इसको क्लोज करूँगा। अब ऐसा क्यों करूँगा मैं? क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर चीज़ें हम यूट्यूब पे इन चीज़ों को लेकर नहीं एक्सप्लेन आउट कर सकते हैं, पॉलिसीज़ का हमें ध्यान रखना पड़ता है। बट आप इसे टेस्ट पीएचपी पे ट्राई ज़रूर करना, जितने भी वल्नरेबिलिटीज़ है वो आपको यहाँ मिलेगी। आपने सेक्शन और देखा जहाँ अलर्ट्स जितने भी बग्स थे वो लाके उसने दे दिया। बट ये सिक्योरिटी टेस्टिंग टूल है, तो इसका यूज़ आपको सिक्योरिटी टेस्टिंग के लिए ही करना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। चलिए अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टूल की, जो कि है वायरशार्क। अब वायरशार्क का तो नाम आपने ज़रूर सुना होगा। ये ग्राफिकल टूल है जो कि नेटवर्क से आते जाते हर डेटा को कैप्चर करता है। अभी यहाँ पर देखिए हमारा नेटवर्क कार्ड नहीं दिखा रहा क्योंकि हमने इसे सूडो में रन नहीं करा, तो हम सिंपली टर्मिनल ओपन करते हैं एंड यहाँ लिखते हैं सूडो वायरशार्क, एंटर, एंड यहाँ मैं पासवर्ड ऐड कर दूंगा।
यहाँ मैंने पासवर्ड ऐड कर दिया। अब जो वायरशार्क स्टार्ट हुआ है यहाँ पर सारे इंटरफेसेस आ रहे हैं। ब्लूटूथ इंटरफेस को भी हम चेकआउट कर सकते हैं, बट मैं अभी के लिए वाईफाई वाले को ही देखता हूँ। सारे ट्रैफिक जो मेरे सिस्टम से आ जा रहा है वो ये कैप्चर करेगा। देखिए आप देख पा रहे हैं कितना सारा डेटा यहाँ पर ही कैप्चर कर रहा है। अभी के लिए मैं इसको स्टॉप कर रहा हूँ। आप जो भी डेटा चाहें क्लिक करके यहाँ पर उसको एग्जामिन कर सकते हैं, सारा डेटा आपको यहाँ दिखेगा। एंड ये बहुत ही अच्छा पैकेट एनालाइजर टूल है, ग्राफिकली वर्क करता है। अगर आप देखें तो टर्मिनली इसका काम कितना मुश्किल है, मैं आपको ऐसा समझाता हूँ। आप टीसीपी डंप टूल जो है सूडो के साथ इसे यूज करता हूँ मैं। देखिए अब ये सारा डेटा कैप्चर करेगा। अब मैं इसको वर्बसली कर देता हूँ ताकि आपको वर्बसली डेटा दिखे। ये सारा डेटा ऐसे कैप्चर करता है एंड इस डेटा को समझ पाना काफी मुश्किल रहता है, इसीलिए हम ग्राफिकली वायरशार्क का यूज करते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वायरशार्क को ट्राई करें, यूज करें। अब हाँ, बहुत एडवांस टूल है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स रहेगा, इसलिए आपको इसमें नेटवर्किंग बेसिक्स तो बहुत अच्छे से आनी चाहिए। तो अगर आपको नेटवर्किंग बेसिक्स नहीं आती तो चैनल पे इस रिगार्डिंग भी कंटेंट है, आप उसे व्यू करके सारी चीज़ें डिटेल में सीख सकते हैं और इस टूल को भी कट एंड इस टूल की जो प्री रिक्वेस्टेड नॉलेज थी वो आपको आ जाएगी, क्योंकि ये टूल आप बिना नेटवर्किंग नॉलेज के यूज नहीं कर पाएंगे, तो आपको पहले वो सीखनी होगी। नो डाउट ये एक अच्छा टूल है, बट टूल्स को यूज करने से पहले आपको प्री रिक्वेस्टेड नॉलेज तो होनी बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं हमारे लास्ट टूल के बारे में जो कि है ओपनस्टेगो। आप ओपनस्टेगो इसकी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं एंड ये टूल भी अवेलेबल है आपके विंडोज के लिए। हाँ, वायरशार्क टूल भी आपके विंडोज के लिए अवेलेबल है, बर्पसूट भी आपके विंडोज के लिए अवेलेबल है, ज़ेनमैप जो कि यूमिट का अल्टरनेटिव है वो भी अवेलेबल है विंडोज के लिए। आप इन सबको यूज कर सकते हैं ग्राफिकली। अब ऐसे ही ओपनस्टेगो भी एक स्टेग्नोग्राफी टूल है। अब स्टेग्नोग्राफी क्या है उसको मैं शॉर्ट में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये डेटा हाइडिंग टेक्निक है। यहाँ पर हम एक, एक फाइल के अंदर दूसरी फाइल को हाइड करते हैं, यानी मैं एक फाइल के अंदर इमेज फाइल हो सकती है, उसके अंदर एक टेक्स्ट फाइल हाइड कर सकता हूँ, जिससे मेरी टेक्स्ट फाइल सिक्योर रहेगी और सिर्फ मुझे ही पता होगा कि किस इमेज फाइल के अंदर वो डेटा है एंड उसको पासवर्ड से मैं एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ। जी हाँ, सिक्योरिटी हुई है, यहाँ पर पासवर्ड भी अप्लाई होगा। यानी सिंपली मुझे जो मैसेज फाइल है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैं सेलेक्ट करता हूँ मेरी डेस्कटॉप की ये फाइल एंड कवर फाइल में सेलेक्ट कर लेता हूँ एक इमेज। तो यहाँ पर मैं बैक आता हूँ, पिक्चर्स में, सॉरी यहाँ पर पब्लिक में आ चुका हूँ, मुझे पिक्चर्स में आना है। यहाँ पिक्चर्स फोल्डर में एक इमेज में सेलेक्ट कर लेता हूँ, आउटपुट फाइल में दे देता हूँ डेस्कटॉप की। यहाँ पर मैं कलर वॉल में नहीं, मैं इसको डेस्कटॉप पे ही सेव करूँगा एंड डेस्कटॉप पे इसका नाम रखूँगा हिडन डॉट पी एन जी। यह मैंने नाम रख दिया, ओपन। अब यहाँ पर ये एक पीएनजी फाइल में मेरी टीम W S L C two ninety two वाले फाइल को हाइड कर देगा। यहाँ पर मैं पासवर्ड लिख सकता हूँ। लेट्स सपोज यहाँ मैं लिखता हूँ A N K U R A N K U R, simple मैंने अपना नाम लिखा है एंड डेटा को हाइड करता है। आप कोई भी अच्छा पासवर्ड लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। डेटा हाइड होते ही आपको यहाँ पर डेटा मिल जाएगा। देखिए ये इमेज है, क्या आपको यहाँ पर कोई भी फाइल एम्बेडेड दिख रही है? बिल्कुल नहीं, लेकिन इसके अंदर डेटा है। अब डेटा चेक कैसे करना है, आपको सिंपली एक्सट्रैक्ट डेटा पे जाना है, आपकी फाइल को सेलेक्ट करना है एंड आउटपुट मैसेज फोल्डर को कि कहाँ पर आपको करना है, मैं यहीं डेस्कटॉप पे ही करूंगा एंड यहाँ पर आपको पासवर्ड लिख देना है। मैं पासवर्ड लिख के एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ, एक्सट्रैक्शन प्रोसेस होगा। अब देखिए ये कह रहा है फाइल एग्जिस्ट, यानी ये फाइल एक्सपोर्ट कर रहा है लेकिन ये फाइल एग्जिस्ट करती है, तो क्या इसे ओवरराइट करना है? मैं येस और नो करके कर सकता हूँ कुछ भी। अभी के लिए मैं नो करूंगा क्योंकि मुझे कोई ओवरराइटिंग नहीं करनी है, राइट। ये डेटा इस तरीके से वर्क करता है। अब कितना अमेजिंग टूल है आपके डेटा को हाइड करने के लिए। अब स्टेगनोग्राफी बहुत अच्छी डेटा हाइडिंग टेक्निक है, तो आप इसे बहुत अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं अपनी डेटा को सिक्योर करने के लिए। अगर आप एक फाइल के अंदर कुछ डेटा हाइड करके फ्रेंड्स को भेजें, सिर्फ उन्हें ही पता होगा कि इस इमेज के अंदर फाइल एडेड है या फाइल हिडन है, बाकी किसी को पता नहीं होगा और बिना पासवर्ड के वो उसे अनलॉक नहीं कर पाएंगे। मजेदार बात यह भी है कि उन्हें ओपन स्टेगो टूल ही चाहिए होगा ताकि वो कन्वीनियंटली डेटा को एक्सेस कर सके, बाकी कन्वीनियंटली नहीं हो पाएगा। तो कन्वीनियंस के लिए अगर आप ओपन स्टेगो यूज कर रहे हैं तो सामने वाले रिसीवर को भी ओपन स्टेगो ही यूज करना पड़ेगा। तो ये फायदा है इस टूल का। अब ऐसे और भी कई ग्राफिकल टूल्स हैं जो कि और अच्छे अच्छे काम करते हैं एंड इन पे हम और डिटेल वीडियो लाने की सोच रहे हैं, बट क्या आप सच में चाहते हैं डिटेल वीडियो? ये हमें आइडिया नहीं है। तो अगर आप सच में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमें पता चल जाए कि आप इन वीडियोस के लिए एक्साइटेड हैं एंड हम आपके लिए और अमेजिंग कंटेंट लाते रहें। तो होप आपको ये पांच amazing graphical user interface tools पसंद आए हो, ट्राई जरूर करिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और amazing informative and knowledgeable content के साथ। Till then, this is Ankur Joshi signing off.